यह समय आम के बागों के लिए बड़ा ही महत्तपूर्ड है इसके लिए हमारे किसान भाईयों को चाहिए कि आम के पेड़ों की नियमित अंतराल पे सिचाई करते रहें ऐसे स्थान जहां पर जमीन हलकी है या बलूई है वहां एक सप्ता के अंतराल पे पानी देने की बेवस्था करें और जहां पर मिट्टी भारी है या जहां चिकनी मिट्टी है वहां पर दस दिनों के अंतराल पर पानी देने की अत्यानता हो सकता होती है सूच मतद्व जैसे जिंक हुआ, बोरान हुआ, आइरन है, मैगनीज है, कापर है और इसके घोल बाजार में आसानी से उपलब्ध है और अगर उनकी 2 मिली लीटर मात्रा को प्रत लीटर पानी के हिसाब से घोल बना कर प्रेड पर छिड़काओ करते हैं, तो फलों के विकास में लाब होगा और इसके साथ साथ फलों की गुरवत्ता भी बढ़ेगी जहां तक अगेती किस्मों की बात है, खासकर उत्तर भारत में जैसे दशहरी हुई, बॉम्बे ग्रीन है, गौर जीत है, या हमारे भारती किर्शियन संधान से निकाले यही किस्म पूसा लालिमा है उनके फल 15 से 20 जून के आसपास तैयार होने सुरू हो जाते हैं तो अगर जून के प्रथम सब्ता में एक छिड़काव पोटेसियम क्या किया रहता है तो उससे फलो की गुडवत्ता बढ़ाने में उनकी बंडारग चंता को बढ़ाने में लाब होगा इसके लिए हमारे किसान भाई पोटेसियम क्लोराइड ले सकते हैं या नाइटरेट ले ले अगर या दोनों रसाइन ने उपलब दे है तो पोटेसियम सुल्फएट का भी प्रियोब कर सकते हैं और उसकी एक प्रस्त का गोल बनाकर एक छिड़काओ करने से काफी लाव होगा ऐसा देखा गया है कि इट के भटो से जो जहरीली गैस निकलती है खास तोर पर सल्फर डायकसाइड उससे आम में कोईलिया विकार हो जाता है जिसके लिए 10 ग्राम बोरेक्स को लेकर उसको प्रतलीटर पानी के हिसाब से घूल बनाकर उसका एक छिड़काओ इस समय अवस्य कर देए इस समय जो सबसे प्रमुक कीट आम के बागों में जिसका प्रकूब देखा जा रहा है वह है फलमक की कीट और इसकी मादा फल की सता पर छिलके के नीचे अंडे देती है और उन अंडों से लारवा निकल करके वह गूदे को खाता है और जो प्रभावित भाग होता है वहाँ पर सडन पैदा हो जाती है ऐसे फल खाने योग नहीं होते हैं और वह पेड़ से गिर जाते हैं तो हमारे कुछ किसान भाईयों ने अवश्य ही फल मक्खी ट्रैप अपने बाग में लगा लिया होगा और जिनों ने लगा लिया है उनको सबसे ज़्यादा सावधानी इस बात की रखनी है कि उसमें जो उपचारित लकडी लगी है उसको नियमित अंतराल पे बदलते रहे सामाने तोर पर 15-20 दिनों के अंतराल पे जो उपचारित लकडी फल मक्खी ट्रैप में रखी होती है उसको बदलना जरूरी होता है और जिन किसान भाईयों ने अभी फल मक्खी ट्रैप नहीं लगाया है उनको जल से जल फल मक्खी ट्रैप लगाने की ब्योस्ता करने चाह पहला है एथाइल अलकोहल जिसकी छे भाग मात्रा ले ले और दूसरा रसायन है जिसकी चार भाग मात्रा ले और इसके साथ कीट नसी जैसे की इस पैनोसराइड उसकी तीन भाग मात्रा ले ले और इन सब को मिलाकर घोल बना ले और प्रयास करें कि जो प्लायूट का टुकड़ा या लकड़ी फलमक्खी ट्रैप में प्रयोग में लाई गई है उसको कम से कम 72 घंटे के लिए इस घोल में बिगो के रखें इसके लिए हमारे किसान भाई इ जोटे हैं या भी फलत में नहीं हैं जल्दी ही लगाए गए हैं तो उसमें जो छोटे पाउदे हैं उसको इस गर्मी के मौसम में नियमित अंत्राल पे सिचाई करना अत्यांत अवस्व होता है और वो किसान भाई जो इस बात का विचार कर रहे हैं कि आने वाले मानसून मे वो नया बाग लगाएंगे उनके लिए भी यह समय बड़ा ही महत्वपूर है खास कर मई के दूसरे पकवाड़े से लेकर जून के प्रथम पकवाड़े के बीच में उनको गड़े खोतने की वेवस्था अवस्व कर लेनी चाहिए और यह ध्यान रखना चाहिए कि जो खु सानना हो